हलो गाइज स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से सेविलाइज इंजीनियर पर तो पिछले वीडियो लेक्चर में हमने अपना ये वाला टॉपिक कवर कर देया था लीनियर मेजरमेंट एंड चेंज सर्वे तो आज हम इस पर अपना वो कॉश्चन एक सेट लगाएंगे द ठीक है उन्होंने पुछा हमारा स्लोप करेक्शन स्लोप करेक्शन कौन सा था हमारा जैसे दो लाइन गए वी थी और बीच में कोई एक स्लोप आ जाता है ये तो ए और बी पॉइंट के बीच का जो डिस्टेंस था हमारा हम नाब लेते हैं ये हमें मेजर करना था ये तो इ तो इसकी हल्प से हम सबसे पहले हैं क्या काम करेंगे cos theta निकाल लेंगे cos theta जो आप निकाल लेंगे उसकी value ऐगी 0.9988 अब इसमें हमारे पास एक जो formula मैंने आपको बताया था वो बताया था हमारा h square upon 2l या फिर आप एक और formula यूज़ कर सकते हैं इसको निकालने के लिए वो हमारा minus of l 1 minus cos theta ओके तो सीधा आपको क्या करना है आपने cos theta की value निकाल ली है l आपको पता है सब चीज़े formula में put कीजिए और यहां से cg हमारा निकाल लीजिए minus of 60 1 minus 0.9988 और यह आपका आंसर आजाएगा minus of 7 point now let's move to our next question the next question is the length of a base line measured on ground at an elevation of 300 meters above the mean sea level is double to 50 meters the required correction to reduce to mean sea level the given radius of the earth is 670 kilometers ठीक है तो उसने हम से क्या पुचा है correction to reduce to mean sea level इसका formula भी हमने कल अपने पिस्छी lecture में पढ़ लिया था जो इसका formula था वो था minus of hl upon r minus क्या था? क्योंकि हमने यह जो देखा था यहां पर यह यहां तक यह हमारा radius था यह हमारा h था तो यह जो यह length है यह वाला यह l यह से हमेशा बढ़ाई होगा तो इसमें convertant के लिए minus आएगा हमेशा है ठीक है? तो क्या करना है यहां पर? हमें तीन value चाहिए है अपनी h, l और r जो h है हमारा वो इन्होंने दिया हुआ है 300 meters ठीक है? radius उन्होंने दे दिया है 6-7-0 km इसको मेटर में convert कर लेंगे यह कि सारी units मेटर में है? और जो हमारा radius यह दिया हुआ है इन्होंने l लेंज जो दिवी है वो है हमारी 2250 तो value put कीज़े आप सीधा minus of 22250 multiplied by 300 divided by r r क्या है हमारा 6370 और इसको मेटर में convert करने के लेंगे 10 की पावर 3 से multiply कर देंगे तो जो हमारा answer वह निकल किया जाएगा minus of 0.106 6 meters अब next question की तरफ चलते है अपने इस question में हमारे correction कवर हो जाएँगे ठीक है तो start करते है a line measured on a uniform slope with 30 meter tape pulled with a force of 5 kg अब जो यहाँ पर 5 kg है वो है हमारा pm pull at the time of measurement 5 kg ठीक है the length of the line was found to be वो जो हम L use करते हैं इसमें हमारा L यह इनोने दे दिया है हमारा 525.80 meters ठीक है the temperature at the time of measurement was Tm इनोने में दे दिया है 30 degree and the tape is corrected at 24 मतलब की T0 जो है वो अपना 24 है and there is no pull मतलब की जो हमारा P0 है वो 0 है determine the horizontal distance between the ends of the line मतलब की वो हम से distance पूछ रहा है में लिए जो हम दो ट्राइपोड लगा देते हैं उन दोने के बीच का distance कितना है सारे की सारे correction लगा गया ठीक है the difference of the elevation of the two ends of a line is 9.14 meters मतलब की उन दोने के बीच में एक elevation का difference भी है मतलब ये एक point A हो गया ये B हो गया तो ये जो H होता है यहाँ पर ये उन्होंने हमें दे दिया है 9.14 meters ठीक है the coefficient of thermal expansion of the material is ये alpha alpha उसमें हमको दे दिया है point 10 की पावर minus 5 ठीक है cross-sectional area tape का हमें दे दिया है 2 mm इसको भी हम इसी में जो हमारी सब cross-sectional area of the tape is 2 mm and its modulus of elasticity is 21 into 10 की पावर kg per centimeter square ठीक है तो इसका solution करते है तो सबसे पहला हम correction लगाते है अपना temperature correction C T temperature correction का हमें formula पता है क्या था हमारा L alpha Tm minus T naught ठीक है तो सब चीज़ा हमें L हमें पता ही है हमारा क्या था 528.5 alpha हमारा क्या है 10 की पावर minus 5 Tm हमारा है temperature measurement 30 degree celsius और T naught है 24 degree celsius तो यहां से हमारा जो temperature correction है वो निकल कहाँएगा 0.0315 meters ठीक है अब हम next correction लगाएंगे अपना next correction लगाएंगे हम पुल की वज़े से पुल की वेज़े जो correction था वो क्या था हमारा Pm minus P naught L upon A into E ठीक है जो Pm है वो उन्होंने देख रखा है हमारा 5 minus 0 N हमारा वही होगा 525.8 8 यह हमें mm में दिया हो था इनों है तो इसको convert कर लेंगे 10 की पावर माइनस 2 into 21 into 10 की पावर 5 ठीक है इसको आप सब लोग calculate करेंगे तो यह निकल कहाँएगा 0.0626 meters ओके अब अपना last correction लगाएंगे हम that is slope correction slope correction का हरोंगला में पता ही है क्या था edge square upon 2L और यह हमेशे किस में होगा minus में होगा ठीक है तो लगाते हैं सको 9.14 का square divided by twice of L कितना है हमारा 525.80 यह minus में होगा तो यह निकल कहा जाएगा हमारा minus of 0.079 double 4 ठीक है अब आपको क्या करना है सारी corrections को add कर लेना है उनका मेंगे जो sign है उनके पास plus या minus उसके साब सुनको add कर लेना है तो जो हमारा total निकल क्या देगा correction वो होगा 0.0146 ठीक है उसके बाद उसने हमसे corrected length पूछी थी तो क्या करना है उसमें corrected length में जो हमारे पास length ही होग कहती plus 525.8 और इसमें में अपना correction rate कर देंगे 0.0146 तो हमारा जो exact length आ जाएगी वो आ जाएगी इसकी 525.8146 meters ठीक है तो यहां तक आपका सब कुछ के लिए हो गया है regarding this chapter सारे हमने अपने topics cover कर लिए हैं और इसमें numerical भी लगा लिए हैं बाग अगर आपको किजी भी numerical में doubt हो तो आप हमारे टेलिग्राम चैनल पर share कर सकते हैं उसको लिंक्स आपको सबी description में दिये जाएंगे thank you